मुंबई से सटे पालघर में दो संतों की मॉब लिंचिंग में मौत हो जाती है। 200 से 250 लोग पहुंचते हैं और मॉब लिंचिंग करते हैं तो दो संत मारे जाते हैं। पुलिस भी उन्हें बचाने आती है, पुलिस भी बचा नहीं पाती। हमारे साथ वासुदेव महाराज मौजूद हैं, मुंबई में रहते हैं, मुंबई में इनका आश्रम है, इनसे बात करते हैं। दो संतों की मौत हो गई मॉब लिंचिंग में, कितना गुस्सा आपके अंदर है?
नहीं साहब, गुस्सा तो बहुत है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। साधु संतों के साथ में इस प्रकार का खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। मुझे लगता है कि अगर ये और भी ज़्यादा चलता रहेगा तो मजबूरन हम साधुओं को अभी रास्ते पे उतरना पड़ेगा और इसके लिए कुछ तो भी फैसला करना पड़ेगा।
क्या जल्द से जल्द कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए? पुलिस कह रही है कि हमने तीन सौ उनासी लोगों को मामला दर्ज किया है और पुलिस का कितना फेलियर इसमें नज़र आता है?
नहीं देखिए, पुलिस बार बार यह बोलती है कि हम लोगों ने इन पे कार्रवाई कर रही है, कार्रवाई होती नहीं है। और अगर जब तक कार्रवाई नहीं होती है और दो चार साधु आएंगे और दो चार साधु पिटेंगे, मर जाएंगे, तो क्या यही सिलसिला चलना चाहिए? ये जल्द से जल्द, अब वो छोड़ दीजिए बलात्कार, जल्द से जल्द जितना जल्दी हो सकता है उसके ऊपर आपको फैसला लेना है। नहीं तो जितने भी साधु संत आज लोग हम लोग हैं, हमको एक साथ में बैठ के बात करके रास्ते पे इसके लिए उतरना पड़ेगा।
ये कहीं ना कहीं मुंबई के जो साधु संत है पालघर की घटना से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, बहुत ज़्यादा गुस्से में है, साफ नज़र आ रहा है। उनका साफ कहना है कि अगर जल्द से जल्द कार्रवाई नहीं की गई तो ये खुद सड़क पर आएंगे और सरकार का दबाव बनाएंगे। इस समय मुंबई से वसीम हैदर।